तो हेलो एंड विलकम तो पाथ पैंडर चैनल और सावी सारी सारे ही दोस्तों को बहुत-बहुत गुड मॉर्निंग तुप्रभात आपका दिन मंगल मैं हो ऐसी मेरी शुब कामना ही रहेंगी दोस्तों आप सभी का हर्तिक स्वागत है आयों देख पा रहे हैं सुन पा रहे है आप लोगों का जैसा काफी दिमांड था तो अगर आप देखें तो इको सिस्टम पढ़ रहें तो उस टॉपिक में अगर आप देखें तो हम जो टॉपिक पढ़ने पेड़ है तो वह एक जीव जैव है वह बायोटिक कॉंपोनेंट उस एको सिस्टम में किस पर निरभर कर निरभर करता है तो आपस में सब्सक्राइब बायोटिक निरभर करता है नीचे बनाते जा रहे हैं वैसे Пेड से निकल रहे हैं पत्ते कोई भकरी खा रही है तो वह क्या है आपस में बायोटिक तिंग्स लिव तो रहे है सुछ समझ़ जाएंगे ढिर साघंग के साथ तो एक मिनट दीजे मुझे मैं भी वर्ट चेक कर लेता हूं हवास क्लियर है सनाई दे रहा है दिखाई दे रहा है को इशु तो नहीं है बहुत बढ़िया सब कुछ क्लियर है तो चलिए दोस्तों आज की क्लास के साथ करते हैं तो अगर आप देखें तो डेली लाइव क्लास अगर आप देखें तो आपको स्टॉक्चर्ड कोर्स अगर आप देखें तो आपको स्टॉक्चर्ड कोर्से मिलते हैं और जब तक भी आपका duration है जब तक आपको unlimited access उनका मिलता है आइकनिक में आपको mentor भी मिलते हैं और साथ साथ आपको main answer writing की test series भी मिलती है याने की जिसमें आप मेंस के answer लिखोगे और उसका evaluation भी आपको मिलेगा तो जो प्लस सब्स्क्रिप्शन है उसकी दो साल की cost करेंगे तो मैं आपको अपने तरफ से एक्स्ट्रा मेंटरशिप भी दूंगा चाहिए अप्लस सब्सक्रिप्शन ही क्यों ना ले आप प्रसेस कुछी लोग क्लियर कर सकते हैं आप नहीं क्लियर कर पाए तो मतब आप से ज्यादा किसी ने मेहनत की हो या फिर आपसे ज़्यादा किसी का दिन उस दिन अच्छा हो कोई व्यक्ति हो वैसा हो सकता है तो क्या करना है लइन कीजिए अपने पैनल जो है वह बहुत ही उम्दा रहेगा इसमें आप अगर देखें तो रिटाइड आई इस अफिसर्स हैं लीडिंग एडूकेटर से उनके द्वारा बनाया गया यह पूरा का पूरा पैनल भी आप देख सकते हैं वैसे आप अगर देखें तो यह एक्स्पिरेंस आप सब्सक्राइंब देखें और इसका फाइडा उठाएं इसके इसवा नए बैच इसके दो करें और अनलॉक करें तो दोस्तों अगर आप पूरी समरी देखें तो टाइब्स ओफ बाइओ टेक्शन ये आपकी समरी स्लाइड है आपको बस इतना जानना है ये समरी स्लाइड है इस लेक्शर के अंध तक आप ये सारी की सारी चीज़े जान जाएंगे यह सारे के सारे अलग अलग प्रकार के बायोटिक इंट्राक्शन है जैव कॉंपोनेंट ओफ इको सिस्टम में वह आपस में इक दूसरे से इन प्रकार से इंट्राक्ट करते हैं तो क्लास के अंद तक आपको यह समझना है मैं इसको समरी की तरह लूँगा तो दोस्तों पहला हिंका-इंट्राक्षन का प्रकार है further can we going to cry about it कर रहा है कि निए आपको ख। तो इसको खा रही है आप descone को खा रही है वैसे यहां पर देखो क्रें क्रारा रहा है मेला को खार है बालू क्या कर रहा है मश्ली को खा रहा है तो यह क्या है predator-pray relationship कैसा है दो biotic component दोनों जायज हैं लेकिन एक species क्या कर रही है दूसरे को खा रही है भख्षक है उसका भख्षण कर रही है तो उस प्रकार से जो species जिसको खा रही है उसकी fitness पहले से बहतर हो को जा रही है लेकिन दूसरा प्रेगा क्या हो जाएगा या तो मर जाएगा या फिर कुछ पाट वाट खालिय। फिटनेश को जाएग तो relationship अगर आप देखें तो इसमें क्या हो रहा है आप अगर देखो तो एक को फैदा होता है एक को नुकसान हो जाए है नेक्स्ट अगर आप देखो reduction का ही एक प्रकार है हरभी वोरी हरभी वोरी का मतलब hunting of plants तो यह एक्ट of eating plants को कहते हैं हरभी वोर तो यह अगर आप देखो हरभी वोरी अगर आप देखो तो और कुछ नहीं है एक form of प्रेडेशन है जिसमें क्या हो रहा है प्लांट कम्यूनिटीज को खाया जा रहा है किसी दूसरे कॉंपोनेट के दुबरा नेक्स्ट इंटराक्शन अगर हम देखें तो वो है पैरसिटिजम तो इसमें क्या है कि इसमें भी एक को फायदा है एक को नुक्सान है लेकिन साथ में और भी चीज़ें हैं पैरसिटिजम में अगर आप देखो तो एक स्विशीज क्या करता है कि वो दूसरे पे न्यूट्र के लिए निर्भर तो होता ही है लेकिन साथ साथ उसके शरीर में भी रहे इस दौरान काफी क्लोज रिष्टा हो जाए जिसका वो भक्षन कर रहा है जिसको नुक्सान पहुचा रहा है उसके साथ रहे और धीरे-धीरे करके उसको खोगला करे तो वो क्या हुआ पैरसिटिजम तो पैरसिटिजम में आप अगर देखो तो एक स्विशी दूसरे पर न्यूट्रीशन के लिए निर्भर करता है लेकिन उसके अंदर भी रहता है तो यह जो जीव एक चरफ पैरसिट है और जिसके शरीर में वो जीव रह रहा है वो क्या कहलाता है होस्ट तो पैरसिट क्या करता है होस्ट के शरीर में भी रहेगा और इस प्रकार से धीरे-धीरे इसका खाना भी चुरा के खाना शुरू करेगा और इसी दौरान धीरे-धीरे इस होस्ट को वो कमजोर भी करता जाएगा तो कह जबते हैं घर का भेदी लंका ढाय जैसा है आपके शरीर में रहेगा और आपको नुक्सान पहुंचाता रहेगा तो क्या लेता है प्रयारख सै्ट बदले में नरिशमेंट लेता है इसका खाना चुराता है और शाहएगा लग-अब सब करें प्रग प्लॉट जोको ende कर 15 एक अब सवाल उठता है क्या मच्छड एक पैरसाइट है वा है क्या मच्छर ए llevar नहीं कह सकते क्योंकि जो फीमेल एनोफिलीश मॉस्किटों होती है जो की मलेरिया या फिर डेंगू मलेरिया जो आपको किसी को भी दे सकती है संक्रमित कर सकती है व Bowl अगर आप प्रोटीन उसे चाहिए होता है आईरन तो वह खून से निकाल लेती है उसकी बस इतनी ही रिख्वाइर्मेंट है बाकि उसका जो होस्च के साथ रिष्टा है वह बहुत शॉर्ट लिफ्ट है कुछ सेकेंड में बैठी खून पी और भाग गई तो यह क्या है होस्च के शरीर म मॉस्कीटो और यूमन का जो रिष्टा है उसे पैरसिटिजम के अंदर इंक्रूड नहीं किया जाता लेकिन उस मॉस्कीटो के शरीर में एक प्रोटोजवा रहता है प्लास्मोडियम अलग अलग प्रकार का प्रोटोजवा है तो जो वाई वैक्स है या फिर फैलसी पेरम ह है यह सब क्या है अलग अलग प्रकार के प्रोटोजवा हैं यह उस मच्छर के शरीर में रहते हैं और मच्छर के शरीर से वह न्यूट्रिशन लेते हैं जब मच्छर इंसान के शरीर में बैठता है कुन भी ने तो वह प्रोटोजवा इंसान के शरीर में रहेगा और न्यू नाम के प्रोटोजोवा का इंसान के साथ रिष्टा कैसा हुआ वह अगर आप देखो तो वह पैरसिटिक इन नेचर हुआ तो आई होप यह समझ आई आप लोगों को तो मैं भी देख ले नहीं कुछ कमेंट्स अगर हैं कुछ डाउट है तो बढ़िया चलिए अगले टॉपि है जिसमें दोनों स्सीशी एक दूसरे से भी उठाएं जैसे कि कोर और अगर आप देखो तो उसमें दो चीज़े होती है एक तरफ आप देखो तो कोरल एन इमल्हल कहते हैं पॉलिप और इसके शरीर में आप अगर देखो तो एक अलगी रहती है जिसका नाम है जू सले चक तो पॉलिप जूज एंथलाई को क्या देता है पॉलिप जूज एंथलाई को शेल्टर देता है रहने के लिए घर देता है ताज साथ आप अगर देखो जूज एंथलाई क्या है केल्गी है उसे क्या करना है फोटो सिंथिस करना है फोटो सिंथिस करने के लिए क्या चाहिए carbon dioxide चाहिए पानी के अंदर carbon dioxide बहुत ज्यादा नहीं है coral reef पानी के अंदर है तो polyp क्या करता है respiration करता है इस दौरान CO2 produce करता है तो वो CO2 जूजेंधिलाई को मिल जाता तो photosynthesis कर पाता है जूजेंधिलाई photosynthesis करके क्या करता है nutrition बनाता है तो कुछ nutrition polyp को भी इस दौरान दे देता है specially कुछ nutrition ऐसे होते हैं मिनरल्स ऐसे होते हैं जो कि polyp को calcium carbonate का एक दूस्केलेटन बनाने में मदद करते हैं तो यह जो रिष्टा है दोनों जीव एक दूसरे के साथ रहते हैं और एक दूसरे को मदद पहुचाते हैं यह क्या है symbiotic relationship यह कैसा है mutualism एक दूसरे को benefit पहुचाने वाला तो यह आपको याद रखना है वैसे ही आप अगर देखो वैसे ही आप अगर देखो तो और एक प्रकार का symbiotic relationship है यह honey भी को देखो honey भी क्या कर रही है इस फूल के उपर बैठी हुई है पंखुडी पर क्या कर रही है उससे nectar ले रही तो उसको तो nutrition मिल रहा है लेकिन बतले में इस फूल ने क्या किया तो यह pollination भी इसके जो seeds है फूल के वह यह honey भी उड़के दूसरे पेड़ पर वैठेगी और वहां पर पहुझा देगी और इस प्रकार से pollination करवाने में मदद करेगी तो हनी भी को खाना मिलता है फौधे को रिप्रोडक्शन हो जाता है साथ में तो यह भी क्या है एक दूसरे के लिए फाइदे का सोदा है तो यह क्या है वैसे ही आप देखो सी एनिमोन और क्लाउन फिश यह क्लाउन फिश है यह देखो इसमें सब्सक्राइब सब्सक्राइब क्लाउन फिश रहती है इसके बीच आप देखो तो यहां पर बैठी रहती है तो अब वही के उहीं मर जाते पानी में यह इसके पास नहीं जाती लेकिन clownfish उसके अंदर बैठती है क्योंकि clownfish जो है usually c-anemone उसको डंक मारते नहीं है और इका दुक्का का भी मार भी दें तो c-anemone का जो skin है यह clownfish का जो skin है उसमें thick mucous membrane होता है यह mucous membrane उसके डंक को अंदर तक असर करने नहीं देते और इसी दोरान तो इस वज़े से clownfish को protection मिलती हो c-anemone के अंदर बैठा रहता है और बाकी मचलिया खाने भी आएंगी तो c-anemone के डर से clownfish को खाती नहीं है वो छुपके अंदर बैठा रहता है तो clownfish को क्या मिल रही है protection मिल रही है बदले में आप अगर देखो तो यह जो c-anemone जो toxic urea produce कर रहा है इस process में उस urea को clownfish क्या करती है धीरे-धीरे साफ करती रहती है और number two अगर आप देखो तो एका दुका zebrafish जैसे predators होते हैं यह zebrafish क्य क्या करते हैं तो यह c-anemone को खाने में सक्षम होते हैं लेकिन clownfish के डर से जीब्राfish भी नहीं आते तो यह कैसा रिष्टा है mutualism का जिसमें आप देखो तो दोनों को एक दूसरे को फायदा हो रहा है ठीक है तो नेक्स्ट अगर आप देखो interaction है competition तो competition अगर आप देखो यह वह रिष्टा है जिसमें एक species को benefit होती है और दूसरा अगर आप देखो तो दूसरे को दूसरे को उसका nutrition खीचा जा रहा है तो थी जिसमें एक को benefit हो रहा है और दूसरे को नेगेटिवली एफेक्स किया रहा है क्यों competition है एक को फायदा होगा दूसरे को नुकसान होगा एक कर जैसे कि आप देखो तो एक करण का शिकार हुआ है यहाँ पर विचारा लायन ने शिकार किया तभी तक यहां पर इतने सारे आगये हाइना जुंड बना के आए और क्या करें लाइन को भगा रहे हैं कि अब शिकार जो किया आपने हम खाएंगे इसे तो यह क्या है यह प्रकार का competition हो सकता है कुछ competition within the same species हो यह देखिए एक Gove them लिमेटकीड़े हैं एकमच यहां पर दूसरी चड़ी उसका मुझन कैसे बंढर रही है तो यह और आप अगर देखो दो प्रकार का होता है इंक्राइस सब़स्पेसिफिफिक एंटर सब्सक्पेसिफिक अगर देखो तो यह वो है जिसमें same species के members के बीच में competition हो एक इलाका है वहाँ पेड़ है यह पेड़ ने क्या किया नीचे च्छाओं किया तो दूसरा पेड़ भी उचा उगना शुरू कर दिया कि ना sunlight तो मुझे भी चाहिए मैं भी उचा उठूंगा संद्वाइट के लिए competition हो रहा है तो बे याद रखेंगा नेक्स अगर आप देखे तो है सले सॉट हैं मैंसालिजम को मजे लेने हो गये एक freenth jestem को नुक्सान हो जाता है भही आगर दूसरा सुट तो इसको ना फाइदा ना नुक्सान वह क्या किव बस उसके जे ले लिया तो ऐसे के रिष्टे को क्या कहेंगे कहेंगे और आपने सुना होगा बच्पन में कभी कानी पड़ी होगी एंटिबाइटिक्स कैसे बना कि ब्रेड मोल्ड वाला एक आप अगर देखो तो ब्रेड मोल्ड वाला फंजाई था पेनिसीलियम वह क्या हुआ एक पिटर डिश था जिसमें कुछ बैक्टिरिया रखे थे वह उड़के उसमें गिर जाता है और बैक्टिरिया धीरे वह उसके साथ आते ही खतम होने लग जाते हैं तो बैक्टिरिया का नुकसान हो जाता है और ब्रेड मोल्ड फंजाई क्या कर देता है उसको खाता नहीं है उसको खाता नहीं है बस उ enzymes release करके तो यह जो रिष्टा है जिसमें क्या हुआ फंजाई को क्या हुआ पैनिसीलियंग नाम का उसे क्या हुआ पैला हुआ खाता तो उसका फाइदा होता उस्सें लेपार दिया नुक्सान हुआ लेकिन बैक्टीरिया का क्या हो गया वो तो बिचारा मर गया तो उसको क्या हो गई नुक्सान हो गई तो ये जो रिष्टा है इसमें एक को माइनस है याने नुक्सान और दूसरे को क्या है जीरो याने ना फाइदा ना नुक्सान तो माइनस जीरो वाला रिष्टी को कहते है एमेंसलिजम इसी का दूसरा नाम है एंटी बायोसिस तो यह भी आपको याद रखना है एमेंसलिजम दोस्तों अलग-अलग प्रकार के हो सकते हैं एक बड़ा पेड क्या करता है चोटे पेड को च्छाओं में डाल देता है जूटे पेड को सनलाइट नहीं आने दे रहा है आ क्या हो गया माइनस तो यह कैसा रिष्टा है एक बहुत इंपोर्टन टर्म है आपको याद रखना है यह ने में पूछा है अलीलोपेथी गुमा के तो यह पहले उसको जान लेते हैं तो कुछ पॉदे क्या करते हैं वह कुछ क्या करते हैं कि आज पास के प्लांट को ग्रो होने से ही रोग देते हैं एक ब्लाक वालनट का जो पेड होता है आप देख रहे हो यहां इसके रूट जो है ना यहां पर आप देख रहे हो यह रूट क्या करते हैं एक जगलोन नाम का एक केमिकल रिलीज करते हैं सबस्टैंस रिलीज करते हैं सॉयल में त अपने रूट से तो आसपास और कोई भी प्लांट होती है वो रेस्पिरेशन ही नहीं कर पाती तो यह क्या हो रहा है इसको ना फाइदा ना नुकसान लेकिन इन सब को नेगेटिव तो इस प्रकार के रिष्टे को क्या कहते हैं याद रखिएगा में आया हुआ तो इसको जानिए तो रेस्पिरेटरी नहीं बीटर है तो सम प्लांट्स मेडिटरेणियन ट्रीज जो होते हैं यूकलिप्टस आपने सुना होगा शैद यूकलिप्टस को मत लगा हुई आसपास और किसी पौधे को होने नहीं देता है तो यूकलिप्टस भी कहते हैं कुछ यूज करते हैं मेडिटरेणियन एक प्रकार का क्लाइमेट है जो यह आपको जानना था यह समझ आ गया तो यह देखिए ब्रेड मोल्ड पे फंजाई लगी होई है यह पेनिसीलियम वाली ही फंजाई का मैंने फोटो डाला है चलि नेक्स्ट अगर आप देखे तो आता है कमिंसलिजम मतलब क्या हो गया जिसमें एक स्पिशीज को फाइदा है दूसरे को ना फाइदा ना नुकसान तो वन स्पिशीज बेनिफिट्स वाइल दी अधर स्टेज अने फेक्टेड तो आप देखिए यह मेढख पत्ते के नी यहां पर जब जानवर चरते हैं चरते हैं तो जब चर रहे होते हैं तो इस दोरान जो कीड़े होते हैं वह open में खुले में दिखने लग जाते हैं तो उसी के पीछे-पीछे ये सारे पंची भी चल रहे होते हैं cattle egrets इनको कहते हैं पीछे-पीछे चलते हैं और वो कीड़े भी खाते वे जाते हैं तो ये बड़े से भैस को तो ना ना साइधा हुआ न नु 앉ा हो ये तो अपना इस दोरान क्या होता है जब किसी भी जानवर को हंट करके खाता है उसके बाद कि हड़ी चूट जाएकी तो भो इसके पीछे-पीछे चलता है चाइगर के जाने के उसको खाल लेता है तो यह भी क्या है कमिंसलिजम ताइगर को कुई फर्क नहीं बढ़ता उसने अपना पेट भरा उसका काम हो गया लेकिन जैकल ने उससे फाइदा निकाल लिया तो दिस इस कमिंसलिजम जिसमें एक को फाइदा दूसरे को ना फाइदा ना नुकसान आखरी इसी रिष्टा देखे तो नियूट्रलिजम ये वो रिष्था है जिसमें दोनों स्पिशिग दूसरे से से खास लेना देना ही ना रखें एक दूसरे को ना स्टकोवना एक देना ही नहीं है तो दिसवते पानि जमती है तो महाँ पर क्या हो जाता है तो एक-般डैhard पोल रहता है तो टेड़ पोल श्रिम्प रहती है यह देखिए यहां पे रह रही है और उसी लोकेशन में कैमल अपना घूम रहा है रिखिस्तान में कहीं दरुदर तो दोनों एक दूसरे से कोई इंपक्ट कोई रिष्टा नहीं है तो यह क्या है न्यूट्रलिजम दोनों मे को छेड़े भी नहीं उनको पता भी नहीं हो रहे भी रहे अपने घर पर हमें क्या तो दोनों एक दूसरे को अफेक्ट ना करें यह क्या हुआ नियूट्रलिजम हुई तो जल्दी से दोस्तों समरी देखते हैं उस टेबल के माध्यम से जो मैंने कहा था आपको समरी शीट ह है तो जो आपको याद रखना है तो आए जल्दी से इसको समझते हैं तो आप अगर देखे तो पहलाला यह ने दोनों को फाइदा मिंचल दों को फाइदा ऊं जैसे ट्रीओफ रॉघ्ट को न फाइदा न नुक्सान एक को फाइदा न नखसन तो कि मिंचल इमिसे को फाइद ना फाइदा ना नुकसान जैसे क्या किया उसने क्या किया आज-पास में वह अपने टॉक्सिक केमिकल छोड़ दिया तो उसको आज-पास के जीव को नुकसान हो गया और खुद को ना फाइदा नुकसान competition एक पंची ने दूसरे पंची कमों बन्ध कर दिया competition सिर किया है तोischen कैसी हो रहा है लेकिन अंतर क्या है पैरसिटिजम में यह अंतर है कि वह उस जीव के अंदर रहेगा उसे अंदर से खोखला बनाएगा लंबे तक उसका भक्षन करता रहेगा धीरे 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 तो दोस्तों चली जल्दी से आज कुछ सब्सक्राब conceit इंटरश पिशिक जब स Jaa 말ा आ चाट करने से कहते हैं बकिश्वाल देखिए जल्दी सेपके स्टीन पर हें टीन स्टेट्मंट दिए गए हैं और अगरे में दुसरे को मारता है और और खुद को benefit पहुचाता है पारसिटिजम में एक स्विशी बेनिफिट करती है और दूनों स्विशी एक दूसरे के रिष्टे के साथ benefit करती है एमिनसेलिसम में एक स्विशी को नुकसान होता है एंड खुद को फाइदा होता है तो बताइए इसमें से क्या answer सही है पीडिएफ आपके साथ शेयर हो जाएगा पाथ फाइंडर चैनल पर तीन सेकंड बागी है तीन सेकंड में जल्दी से अपना और की आंसर दे दीजिए तो प्रांजय ने बता दिया answer क्या है एंसर इस एंसरे विल्कुल सही तो प्रेडेशन में क्या हो रहा है भक्षंड किया जा रहा है एक और दूसरे को मार दे रहा है खुद को benefit पहुंचा रहा है उस और और को नुकसान होता है अंदर से खोकला करता है दोनों को कैसे benefit होता तो statement two क्या है गलत है एमिंसलिजम में क्या हो रहा है एक स्विशीज को आप एक को नुकसान हो जा रहा है दूसरे के और दूसरा क्या कर रहा है उसको ना फाइदा नुकसान बस मजे ले लिए जा रहे हैं तो माइनस और जीरो है तो खुद को भी benefit नहीं है खुद को ना फाइदा ना नुकसान तो माइनस जीरो है तो answer is a one only next competition के बारे में दो statement दिया गया है इसमें से क्या सही है competition जब दो species के बीच में हो in competition एक species को फाइदा होता है और एक species को नुकसान होता है एक ही को नुकसान होता है जब दो species के बीच में competition हो तो बस एक को नुकसान होता है competition हमेशा होती है याने within the same species होती है है तो बताईए क्या answer है competition में बस एक species को नुकसान होता है क्या competition हमेशा इंट्रा स्पेसिफिक है अवतार में कह दिया भाई answer is D और कुछ कहना चाहेंगे ए डी परविंदर कह रहे हैं डी स्मृति कह रही है ए ठीक है तो एंसर क्या है अगर देखिए एंसर इस अगेन डी नीदर वन नौट तू दोनों स्टेटमेंट गलाच है अगर अगर आप देखें सिएक के बीच में दोनों को नुकसान होता है दोनों को नुषसान हो रहा है तो दोनों जो और आप देखो तो इंट्रा स्पिसिफिक भी होता है वी बिदिंदी Kim दूसरे का मूंबन बंत कर रहा है Inter suspect interspecific भी होता है वहाई ना गए से लायन के पीछे-पीछे तो in-t भी होता है within two species भी होती है कि थीसरा final ऍपənिसीलियम का जो ं इसेलियम जी चन्यों करता है जोकी एक एंचीपियोटिक सबस्टाइस है जो इंंसाल हुई सवाघ का इंटि वाला जो रिष्टा है जिसमें पैनिसले इंसलेशन है और टीudave परफेक्ट परफेक्ट एंसर इस सी का एंटी बायोसिस एफ और इंसलिजम याद रखिएगा आपको हमेशा याद रहेगा बिल्कुल बहुत बढ़िया एंसर इसी एंसर इसी बहुत बढ़िया तो इसके साथ दोस्तों आज की क्लास यहीं पर हम समाप्त करेंगे जब भी पा समझ सकते हैं कि आपको मिल रहा है आप देख सकते हैं स्क्रीन में प्राइज भी आपको मेंशन है तो मंडे टू सब्सक्राइब करती है दोस्तों जब भी आएं उस वीडियो को अगर पसंद आयो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें तो आप लोगों की सपोर्ट की अभी हमेशा हमें प्यार और इसकी आवशक्ता हमेशा रहेगी तैंक यू सो मुच तैंक यू सो मुच फॉर जोइनिंग हैव ग्रेट डेए